Good morning students, welcome to your online classes. Class 4, this is the video about the subject of Hindi literature and this is your Hindi book Avika Hindi Pathya Pustak. Part four means ये बुक आपके लिए है क्लास चार के विद्यार्थियों। आज आइए पढ़ाई पर ध्यान देते हैं और उसका काम शुरू करते हैं। आठ लेसन तक के आपने सारे काम कर लिए हैं, उस वहाँ के exercises, question answer, word meaning सभी चीज़ें हो गई हैं और आपको मैं हर वीडियो में बार बार इंडिकेट कर रही हूँ कि आपको शब्दार्थ और क्वेश्चन आंसर यानी प्रश्न उत्तर ये दो चीज़ें आपको अपने कॉपी में करनी है और बाकी सारी चीज़ें जो एक्सरसाइज हैं वो आपके बुक में ही रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं पाठ नौ और ये कहानी है एक डाकू अंगुलीमाल की। और चलिए शुरू करते हैं। एक बार महात्मा बुद्ध भ्रमण करते हुए, भ्रमण यानी घूमते हुए, कौशल प्रदेश की राजधानी श्रावस्ती पहुँचे। तब एक कौशल प्रदेश था, आजकल जिसे बिहार के एरिया है उसको बोलते हैं, और उसकी एक राजधानी थी श्रावस्ती यानी उसका कैपिटल। वहाँ का राजा प्रसेनजीत महात्मा बुद्ध का शिष्य था। वहाँ का जो राजा था वो बुद्ध जी को आदर्श मानते थे, उनको अपना गुरु मानते थे। श्रावस्ती पहुंचकर महात्मा बुद्ध ने राजा को बहुत चिंतित पाया। उन्होंने राजा से उसकी चिंता का कारण पूछा। राजा ने अपनी चिंता का कारण बताते हुए कहा, भगवान, अंगुलीमाल डाकू से मेरी प्रजा बहुत त्रस्त है, इसी कारण मैं बहुत चिंतित हूँ। महात्मा बुद्ध ने राजा को धीरज बंधाया और कहा, राजन, आप चिंतित न हो, मैं आपकी चिंता को दूर करूँगा। अंगुलीमाल बड़ा भयंकर डाकू था। ये जो अंगुलीमाल जिसका उसने बार जिक्र किया वो एक डाकू था जो कि बहुत ही खतरनाक था। उसने हज़ार आदमियों को मार करके और उनका हिसाब रखने के लिए उसने हर एक जो है उसने हज़ारों आदमियों को मारा था और वो ये याद रखने के लिए कि कितने आदमियों को मार चुका है, वो क्या करता था, जब मार देता था तो उसकी एक उंगली को काट लेता था और उसको अपनी एक माला बनाकर उसमें पहनता था। इसीलिए उसका नाम अंगुलीमाल पड़ गया था। उसका नाम सुनते ही लोग थर थर कांपने लगते थे। वो जिधर से ही गुजरता वहाँ चीख पुकार मच जाती थी। वहीं एक दिन प्रसेनजीत से महात्मा बुद्ध उस जंगल की ओर से चल पड़े जहाँ अंगुलीमाल रहता था। यानी अब महात्मा बुद्ध ने उसी जंगल की तरफ जाने का निश्चय किया जहाँ वो डाकू रहता था। राजा ने जंगल में एक पहरेदार, दूसरा पेज पे आ जाइए, तैनात कर रखा था। राजा ने सोचा कि महात्मा बुद्ध को कुछ हो न जाए या वो नुकसान न पहुंचाए, तो उन्होंने एक पहरेदार को लगा दिया था। वह महात्मा बुद्ध के चरण पकड़कर बोला, प्रभु, अंगुलीमाल वहाँ रहता है, वो सभी के प्राणों को खतरा है, कृपया आप उधर न जाएं। महात्मा बुद्ध हंसे और पहरेदार के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, मेरे लिए चिंता मत करो। इतना कहकर वो आगे बढ़ गए। महात्मा बुद्ध का हृदय संसार के कारण दुखी रहता था, फिर भी उन्हें ये विश्वास था कि संसार का दुख अवश्य ही दूर होगा। आपने महात्मा बुद्ध के बचपन की चीज़ें पढ़ी हैं और कहानी आपने पढ़ी होगी कि महात्मा बुद्ध एक राजकुमार थे और कैसे बाद में जाकर के वो एक क्या बन जाते हैं, संत बन जाते हैं।
इन्हीं सब बातों पर विचार करते हुए बुद्ध जंगल की राह पर चले जा रहे थे। तभी उन्हें एक कठोर आवाज़ सुनाई दी, ठहर जा। अपने विचारों में खोए हुए महाराज महात्मा बुद्ध ने वो आवाज़ नहीं सुनी और आगे बढ़ते ही रहे। तब तक कुछ देर में फिर आवाज़ आई, ठहर जा। तो चलिए अब इसके आगे की कहानी को हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे। अभी सिर्फ इतना ही, इसको अभी आप और पढ़िए, घर में आप पढ़ते रहिए, मैं इस कहानी को आगे पढ़ के आपको और अधिक समझाऊंगी। चलिए अगली वीडियो का इंतजार कीजिए, तब तक के लिए take care and good bye.